जनपद सम्भल के ओल इडिया मसाईख बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष अशरफ मियां ने वक्त के हालातों और अज़ाब से बचने और इस्लाम की राह पर चलने की नसीहत दी। संभल में ऑल इंडिया उलेमा मसाइक बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष अशरफ मियां ने वक्त के हालातों को देखते हुए अजाब से बचने और इस्लाम की राह पर चलने की नसीहत दी। संभल जिले के ग्राम मूसापर में जश्न अहले बैत कॉन्फ्रेंस का आगाज़ सुन्नत गुलशन मुस्तफ़ा में संबोधित करते हुए इस्लाम के पैगाम से रूबरू करवाया गया। इसके बाद नाते पाक के नजराने पेश किए गए। अशरफ मियां ने भारी हुजूम को संबोधित करते हुए कहा कि आज हम जिन हालात से गुजर रहे हैं वो तसव्वुर नहीं, अल्लाह का अजाब है। हम पर जब दुख होता है तो इजहार तो करते हैं, लेकिन अल्लाह को याद नहीं करते और अल्लाह के बताए हुए रास्तों से भटक जाते हैं। जो लोग काम को बहलाने का काम करते हैं उनके बहकावे में नहीं आए, ज़िंदगी को बेहतर बनाए और नमाज अदा करे। जनपद संभल से इस्लाम अली की रिपोर्ट, Samachar India NEWS संभल।